जय हिंद, वंदे मातरम दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे इस यूट्यूब चैनल पर। CRPF paramedical staff 2020 की परीक्षा मार्च 2021 में आयोजित की जानी है। गाइस, आज है 15 दिसंबर और 15 दिसंबर को CRPF paramedical staff का Physical था। तो आज का Physical का दिन कैसा रहा, सारी बातें इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। जैसे कि आज का जो Physical का दिन था वो कैसा रहा, Physical से पहले बच्चे क्या घबरा गए थे, कास्ट सर्टिफिकेट क्या नया ज़रूरी है या फिर पुराना, क्या आधार कार्ड ले जाना ज़रूरी है, बायोमेट्रिक कब होगी, स्टार्ट में या फिर लास्ट में। तो सारी बातें इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। इस वीडियो को पूरा जरूर देखिए। वीडियो अच्छा लगे वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, पास ही में आपके बेल आइकॉन होगा उसको भी दबा लें, इससे आने वाली सारी नए वीडियो नोटिफिकेशन आप सभी लोगों तक आसानी से पहुंच जाएगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। सो गाइस, आप लोगों को जैसे कि पता है कि आज CRPF paramedical staff का 15 दिसंबर को आज Physical था और Physical आपके 14 तारीख से स्टार्ट हो चुके हैं। तो 14 को Physical हुआ था और 15 को भी आज भी Physical है आपका। तो आज का Physical का दिन कैसा रहा, तो आज का Physical का जो दिन है तो सबसे पहले देखिए गेट के अंदर आपको 6:30 बजे एंट्री मिलेगी। एंट्री मिलने के बाद ठीक है, सब कुछ जांच वगैरह होगा कि आपको जो कोरोना से रिलेटेड जो भी जांच होती है वो जांच आपकी की जाएंगी मशीनों के द्वारा। तो देखिए उसके बाद आपको लाइन में लगना पड़ेगा। लाइन में लगने के बाद आपका डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन होगा। डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन होने के बाद फिर आपका Physical होगा। Physical में आपका सबसे पहले जो होगा रनिंग होगा। रनिंग के बाद ऊंची कूद, लंबी कूद, और फिर इसके बाद इसके बाद देखिए आपका जो हाइट है वो कितनी क्या है, और हाइट जो है आपको ये हाइट आपकी नापी जाएगी आर्मी के द्वारा। आर्मी के जो जवान हैं वो आपकी हाइट नापेंगे, और जो चेस्ट आपका है, चेस्ट कितना क्या है, चेस्ट आर्मी वाले हैं वो नापेंगे आपका चेस्ट, ठीक है। Physical से पहले बच्चे घबरा गए थे क्या? नहीं, ऐसा कुछ नहीं है। घबराए वही जिनके पास कास्ट सर्टिफिकेट नहीं था और आधार कार्ड नहीं ले गए थे, तो वो बच्चे Physical से पहले घबरा गए थे। तो मैं आपको बता देना चाहता हूँ, यदि आप Physical देने के लिए जा रहे हैं तो कास्ट सर्टिफिकेट लेकर जरूर जाएं, नया या फिर पुराना, और आधार कार्ड भी लेकर जाएं। जो भी डॉक्यूमेंट्स आपने फॉर्म भरते समय फॉर्म भरते समय लगाए हैं आपने जो भी डॉक्यूमेंट्स, वो डॉक्यूमेंट्स आपको लेके जाना ज़रूरी है, ठीक है। तो बच्चे घबरा गए थे इसी के चक्कर में, काफ़ी बच्चों को बाहर भी कर दिया गया है जो कास्ट सर्टिफिकेट नहीं ले गए थे और आधार आधार कार्ड भी नहीं ले गए थे। तो क्या कास्ट सर्टिफिकेट नया ज़रूरी है? तो कास्ट सर्टिफिकेट मैं आपको बता देना चाहता हूँ बहुत ही ज़रूरी है। 2020 का सर्टिफिकेट होना ज़रूरी है। यदि आपके पास 2019 का है या फिर 2018 का है तो वो मान्य नहीं होगा। मैं आपको बता देना चाहता हूँ, यदि आपका कास्ट सर्टिफिकेट 2020 का है, फॉर्म भरने के बाद यदि आपने कास्ट सर्टिफिकेट बनवा लिया है तो आप Physical दे सकते हैं। यदि आपके पास कास्ट सर्टिफिकेट नया नहीं है, 2020 का नहीं है, तो हो सकता है कि आप बाहर कर दिए जाएं। फिलहाल आप, आपका यदि जो Physical है आपका जनवरी में पड़ रहा है तो आप कास्ट सर्टिफिकेट आसानी से बनवा सकते हैं। जिन बच्चों का पहले है तो उनके लिए थोड़ी सी प्रॉब्लम हो सकती है, तो इसके लिए मैं आपको कोई भी उपाय नहीं बता सकता हूँ। जो भी कास्ट सर्टिफिकेट आपने पुराना लगाया है वो आपका आपको रद्द कर दिया जाएगा, ठीक है, और Physical आप नहीं दे पाएंगे। क्या आधार कार्ड ले जाना ज़रूरी है? देखिए, आधार कार्ड ले जाना बहुत ही ज़रूरी है। यदि आप आधार कार्ड नहीं ले जाएंगे तो डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन होता है, उसमें आप फेल कर दिए जाएंगे और इसके आधार पर आप Physical नहीं दे पाएंगे। तो कास्ट सर्टिफिकेट आपको नया ले जाना ज़रूरी है और आधार कार्ड भी ले जाना ज़रूरी है, ठीक है। ये बात और, आधार कार्ड और मार्कशीट में नाम जरूर मिला लेना कि नाम सेम है या फिर नहीं है। अब बात आती है बायोमेट्रिक कब होगी। बायोमेट्रिक का मतलब होता है क्या आप Physical में पास हुए या फिर फेल। बायोमेट्रिक का अर्थ ये होता है। तो बायोमेट्रिक में जो भी बच्चे जैसे कि रनिंग में पास हो जाते हैं, रनिंग में ऊंची कूद लंबी कूद में पास हो जाते हैं, फिर उसके बाद उनकी, उनकी हाइट जो होती है उसमें पास हो जाते हैं, और फिर उसके बाद चेस्ट जो होता है उसमें पास हो जाते हैं, लड़कियां भी होगी। तो ये सब फेस करने के बाद उनको क्लियर कर दिया जाता है कि वो Physical में पास हो गए। तो Physical में पास होने के लिए आपके हाथों में मोहर लगाई जाएगी, आपको कुछ दिया नहीं जाएगा। जो बच्चे Physical में फेल हो जाएंगे उनसे साइन वहीं पर करा लिए जाएंगे, जो ये जो उन्होंने फॉर्म भरे हैं उसी के ऊपर साइन करा लिए जाएंगे और आपको असफल घोषित कर दिया जाएगा, ठीक है। जो बायोमेट्रिक होगी वो सबसे लास्ट में होगी, आपको सफल घोषित किया जाएगा कि आप Physical में पास हैं, फिर आप रिटन एग्जाम दे पाएंगे, ठीक है। तो छोटी सी अपडेट थी 15 दिसंबर आज की अपडेट थी ये। ये आपके जो 15 दिसंबर में आज जो हुआ है Physical में क्या क्या हुआ है क्या क्या नहीं, यही सब हुआ है Physical में 15 दिसंबर की। तो आज की वीडियो में बस इतना ही, छोटा सा वीडियो था, अच्छा लगा हो लाइक कर दीजिए ईमानदारी के साथ, शेयर भी कर दीजिए। चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को susbcribe कर लें, पास ही में आपके बेल आइकॉन होगा उसको भी दबा लें, इससे आने वाले सारी नए वीडियो की नोटिफिकेशन आप सभी लोगों तक आसानी से पहुंच जाएगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। जय हिंद, जय भारत।